देखो, पहली बात तो ये है कि क्लासेस ऑफलाइन हो रही हैं। जो लोगों की क्लासेस ऑनलाइन हुई थी उनका अभी हमने मार्च में जो एग्ज़ाम हो रहे हैं वो सब हम आ, आ, जो है वो ओबीई के माध्यम से ही हो रहे हैं। अभी ये जो स्टूडेंट्स डिमांड कर रहे हैं वो वो एग्ज़ाम्स हैं जो कि मई या जून में होंगे, उसकी बात है शायद ये। और उनकी तो सब क्लासेस ऑफलाइन हुई हैं। आ, हो सकता है कहीं पे आठ दस दिन की क्लास हुई होंगी, ऑनलाइन हुई होंगी। और अभी स्टूडेंट्स की बहुत ज़्यादा डिमांड थी, इसलिए हमने यूनिवर्सिटी को इमीडिएटली खोला, अदरवाइज दस बारह दिन बाद भी खोल सकते थे यूनिवर्सिटी को। नहीं, ऐसा तो नहीं है, एक महीना से ज़्यादा हो गया, फरवरी में खुली थी। नहीं, अभी देखो कितने स्टूडेंट दिल्ली से बाहर हैं, कितने क्लासेस में नहीं आ पा रहे हैं, ये तो एक डेटा है जो स्टडी करने की ज़रूरत है। तो इस पर जो ऑफलाइन है, देखो जाना तो ऑफलाइन पे पढ़ने ही वाला है सबको, ऐसा तो हो नहीं सकता कि ये ऑनलाइन व्यवस्था ही चलती रहे। तो मैं समझता हूँ कि स्टूडेंट्स को अपना मन बना लेना चाहिए ऑफलाइन एग्जाम में अपीयर होने के लिए। नहीं, इसमें अंतिम तो कुछ होता नहीं है, देखो ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन मेरे बच्चे वहाँ भूख हड़ताल पे बैठे हैं, मेरी आपके माध्यम से उनसे मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि भूख हड़ताल को छोड़ दो, ये ठीक नहीं है, अपना आराम से पढ़ाई कीजिए, एग्ज़ाम्स की तैयारी कीजिए, आपके साथ अच्छा होगा। ये समय कोई हड़ताल करने का थोड़ी है, ये तो यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ने का समय है, अच्छा करने का समय है। आप अपने भविष्य की चिंता कीजिए, क्योंकि आपका भविष्य अच्छा बनेगा तो हमारे लिए उससे ज़्यादा खुशी की बात नहीं हो सकती है। यही किसी भी यूनिवर्सिटी का ध्येय होता है कि उसके बच्चों का भविष्य अच्छा बने। नहीं, ऐसा नहीं है कि वो करवा कर रहेंगे और मैं फैसला नहीं बदलूंगा। देखो, यूनिवर्सिटी जो है उसमें सबसे ज़रूरी है हमारे अपने ये स्टूडेंट्स, ये है तो यूनिवर्सिटी है, बिना स्टूडेंट्स के कोई यूनिवर्सिटी नहीं होती है। वो हैं तो हम लोग हैं, टीचर्स हैं, इसलिए। लेकिन उनकी मांग जो कर रहे हैं वो वास्तव में उसमें कितना तर्क है, कितना उसके अंदर वास्तव में सब्सटेंस है, ये देखने के लिए एग्जामिनेशन डिवीज़न है, वो सारे डेटा को एनालाइज कर रही है। उनकी मीटिंग्स भी स्टूडेंट्स के साथ हो रही हैं और वो उसी हिसाब से निर्णय लेते हैं सारी व्यवस्था को देखते हुए। मैं तो अपील करना चाहूँगा कि क्लासेस अटेंड कीजिए, हड़ताल बंद कीजिए, इससे आपका भी हित नहीं है, इसमें हमारा भी हित नहीं है और दिल्ली यूनिवर्सिटी का भी हित नहीं है। नहीं नहीं, मैं कोई रिजल्ट नहीं निकालूंगा, ये तो एग्जामिनेशन डिवीजन और जो है विचार कर, कर रहे हैं।
फैसला कि ऑफलाइन एग्जामिनेशन होता रहेगा।
नहीं, आखिरी तो मैं कुछ भी नहीं, आखिरी कुछ होता नहीं डेमोक्रेसी के अंदर। मैं ऐसा मानता हूं कि ओबीई अब का एग्जाम की आवश्यकता नहीं है, हमको अब ट्रेडिशनल सिस्टम पे आ जाना चाहिए, जैसे चलता था वैसे चलाने की तरफ हमें बढ़ना चाहिए, बच्चों को इसका मन बनाना चाहिए।